जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। UP में अब गाड़ी नहीं चला पाएंगे 18 साल की उम्र से कम के बच्चे। तो आइए जानते हैं UP में नाबालिग के गाड़ी चलाने पर क्या है नया कानून। हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, अगर आप UP यानी उत्तर प्रदेश राज्य के रहने वाले हैं और आप अपने घर के नाबालिग बच्चों को बाइक, स्कूटर या कार चलाने के लिए या कहीं आने जाने के लिए देते हो तो ऐसा करना फौरन ही बंद कर दें, क्योंकि उत्तर प्रदेश में गाड़ी मालिक को जेल भेजने वाला कानून सख्ती से लागू हो गया है और अगर आप इस कानून का उल्लंघन करते पकड़े गए तो भारी जुर्माना चुकाने के साथ-साथ जेल जाने की नौबत भी आ सकती है। यूपी सरकार ने सड़क दुर्घटनाओं को रोकने के इरादे से एमवी एक्ट यानी motor vehicle act के कानूनों को सख्ताई से लागू करने का फैसला किया है। इसके लिए UP के सभी आरटीओ, एआरटीओ, आरएम और एआरएम के साथ-साथ पुलिस की भी जिम्मेदारी और जवाबदेही तय की गई है। प्रदेश के परिवहन आयुक्त द्वारा जारी आदेश में कहा गया है कि UP की सीमा के अंदर 18 साल से कम उम्र के लड़के या लड़कियों को किसी भी हाल में वाहन चलाने की इजाजत नहीं दी जा सकती है। इसके लिए पुलिस के साथ ही सभी परिवहन अधिकारी अपने-अपने क्षेत्र में यह सुनिश्चित करें कि उनके क्षेत्र में कोई नाबालिग लड़का या लड़की वाहन ना चलाए। अगर कोई ऐसा करता हुआ मिलता है तो जिसके नाम पर गाड़ी होगी उसके खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया जाएगा। और इसके साथ ही माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने भी प्रदेश के सभी जिलों के जिला विद्यालय निरीक्षकों को आदेश जारी कर 18 साल से कम उम्र के छात्र छात्राओं द्वारा दो पहिया और चार पहिया वाहन चलाने पर प्रतिबंध लगाने को कहा है। आदेश में बताया गया है कि राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग के सदस्यों ने 15 दिसंबर 2023 को लिखे एक पत्र में अवगत कराया है कि 18 साल से कम उम्र के बच्चों द्वारा बिना ड्राइविंग लाइसेंस के स्कूटर, बाइक और अन्य वाहन चलाने से अनेक दुर्घटनाएं हो रही हैं। केजीएमयू और लोहिया संस्थान के विशेषज्ञों द्वारा उपलब्ध कराए गए आंकड़ों के अनुसार सड़क दुर्घटनाओं में जान गंवाने वाले 40% बच्चे होते हैं, जिनकी उम्र 12 से 18 साल के बीच होती है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने कहा है कि सड़क दुर्घटनाओं पर रोक लगाने के लिए इस कानून का सख्ताई से अनुपालन कराया जाए और सभी शैक्षिक संस्थाओं में जागरूकता कार्यक्रम आयोजित कराए जाएं। चलिए अब जान लेते हैं कि क्या कहता है कानून और क्या है किसी नाबालिग के गाड़ी चलाने पर सजा। Motor vehicle act यानी मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा 4 में प्रावधान किया गया है कि 18 साल से कम उम्र के किसी भी व्यक्ति द्वारा किसी सार्वजनिक स्थान में मोटर यान नहीं चलाया जाएगा, लेकिन 16 साल की उम्र प्राप्त कर लेने के बाद सिर्फ 50 सीसी से कम क्षमता वाले दो पहिया वाहन को चलाने की अनुमति मिल सकती है। और एमवी एक्ट की धारा 5 में प्रावधान किया गया है कि किसी भी गाड़ी का स्वामी किसी ऐसे व्यक्ति से न तो गाड़ी चलवाएगा और न ही इसे चलाने की अनुमति देगा जिसके पास वैध ड्राइविंग लाइसेंस न हो। मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 के जरिए नाबालिग द्वारा किए जाने वाले मोटर वाहन अपराधों के संबंध में एक नई धारा 199 ए जोड़ी गई है, जिसके तहत प्रावधान किया गया है कि किसी नाबालिग द्वारा किए गए मोटर वाहन अपराध के लिए बालक के संरक्षक या मोटर वाहन के मालिक को ही दोषी मानते हुए दंडित किया जाएगा। इसके तहत संरक्षक या मोटर वाहन मालिक पर पच्चीस हजार रुपए तक का जुर्माना या तीन साल तक की जेल या दोनों हो सकते हैं। और इस नियम को तोड़ने वाले बच्चों का ड्राइविंग लाइसेंस 25 साल की उम्र पूरी करने के बाद ही बन सकेगा। मुश्किल से मिलेगी जमानत। पुलिस अधिकारियों का कहना है कि नाबालिग से दो पहिया या चार पहिया वाहन चलवाने पर गाड़ी मालिक के खिलाफ सख्त कार्यवाही के प्रावधान किए गए हैं। इन प्रावधानों के तहत नाबालिग से गाड़ी चलवाते पकड़े जाने पर गाड़ी मालिक की गिरफ्तारी तो होगी ही, उसे जमानत मिलना भी मुश्किल हो सकता है, यानी ऐसी स्थिति में जेल जाने की नौबत भी आ सकती है।
वाहन का रजिस्ट्रेशन भी हो जाएगा निरस्त। इस प्रकार के मामलों में जुर्माने और सजा के साथ वाहन का रजिस्ट्रेशन एक साल के लिए निरस्त तक हो सकता है और अगर वह वाहन रजिस्ट्रेशन निरस्त होने के बाद भी दोबारा चलता हुआ पाया जाता है तो पुलिस उसे जब्त कर लेगी, यानी सीज कर देगी। 16 साल की उम्र के बच्चों के लिए ड्राइविंग लाइसेंस। अपने आदेश में परिवहन आयुक्त ने यह व्यवस्था भी दी है कि 16 साल की उम्र के नाबालिग बच्चे वैध लाइसेंस के साथ सिर्फ 50 सीसी से कम क्षमता वाली बाइक चला सकेंगे। इससे ज्यादा पावर वाली बाइक चलाने की अनुमति नहीं दी जाएगी और 16 साल की उम्र के नाबालिग को मिलने वाला लाइसेंस भी इतनी ही क्षमता की बाइक के लिए होगा। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो नाबालिग के वाहन चलाने पर नए कानून के बारे में। और ऐसी ही कानूनी जानकारियां पाने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें और अगर किसी भी कानून के बारे में जानना हो तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं ऐसी ही नई कानूनी जानकारी के साथ अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।